हेलो दोस्तों, नमस्कार। इंडियन रेल मुसाफिर चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की जो ट्रेन जानकारी है वो है मुंबई विशाखापट्टनम सुपरफास्ट एक्सप्रेस के बारे में, जो वाया नागपुर होकर चलती है। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल जो है सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन दबाना मत भूलें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। दोस्तों आज की जो ट्रेन जानकारी है वो है Mumbai Lokmanya Tilak terminus Visakhapatnam superfast express के बारे में, जो कि वाया नागपुर होकर चलती है। ये जो ट्रेन है मुंबई से विशाखापट्टनम के बीच में हफ्ते में एक दिन चलती है। लोकमान्य तिलक टर्मिनस से ये हर मंगलवार को विशाखापट्टनम के लिए रवाना होती है और इस ट्रेन का नंबर है 22848। ये 29 घंटे 10 मिनट में अपनी जर्नी जो है कवर करती है। इसके तकरीबन 23 स्टेशन हैं और 1648 किलोमीटर का डिस्टेंस जो है कवर करती है। इसकी एवरेज स्पीड जो है इस रूट पे वो है 56 किलोमीटर पर आवर। ये सुपरफास्ट टाइप की ट्रेन है। इसे साउथ कोस्ट रेलवे जोन जो है ऑपरेट करता है। अगर मुंबई विशाखापट्टनम सुपरफास्ट एक्सप्रेस के टिकट किराए के बारे में बात की जाए तो मैं जो अभी आपको टिकट किराया बताऊंगा वो मुंबई से विशाखापट्टनम तक का होगा। बाकी आप अपडेटेड और सही किराया जो है रेलवे की वेबसाइट पर जाके जरूर चेक कर लें। इसमें सेकंड एसी के कोच का जो किराया वो है 2530 रुपये, जिसमें reservation charge, base fare charge, superfast charge और जीएसटी चार्ज शामिल होता है। थर्ड एसी का जो किराया वो है 1735 रुपये, इसमें भी reservation charge, base fare charge, superfast charge और जीएसटी चार्ज शामिल होता है। दोस्तों ध्यान रहे, ये जो मैं आपको किराया बता रहा हूँ ये लोकमान्य तिलक टर्मिनस से विशाखापट्टनम जंक्शन तक का है। स्लीपर क्लास का जो किराया है वो है 655 रुपये, इसमें reservation charge, base fare charge और सुपरफास्ट चार्ज जोड़ा जाता है। इसमें कोई जीएसटी चार्ज नहीं जोड़ा जाता। इसके अलावा इस ट्रेन में जनरल अनरिजर्व डिब्बे भी हैं, जिसका किराया जो है लगभग 380 रुपए के करीब है। ये जो मैंने अभी आपको किराया बताया ये अपडेटेड और सही किराया नहीं है। सही किराया जानने के लिए आप रेलवे की वेबसाइट या टिकट काउंटर पर जाकर भी कंफर्म कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं लोकमान्य तिलक टर्मिनस से विशाखापट्टनम तक चलने वाली सुपरफास्ट एक्सप्रेस के टाइम टेबल के बारे में। ये जो ट्रेन है लोकमान्य तिलक टर्मिनस से हर मंगलवार को रात के 12:15 पे रवाना होती है और इसके तकरीबन 23 स्टेशन हैं विशाखापट्टनम जंक्शन तक। दूसरा जो स्टेशन आता है वो है कल्याण जंक्शन। यहाँ पर ये ट्रेन जो है रात के 12:57 पे पहुंचती है और 1 बजे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 3 मिनट का स्टॉप है। उसके बाद ये ट्रेन जो है नासिक रोड में रात के 3:30 पे पहुंचती है और 3:35 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 5 मिनट का स्टॉप है और यहाँ पर ये 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके रुकती है। उसके बाद मुंबई विशाखापट्टनम एक्सप्रेस जो वाया नागपुर होकर चलती है मनमाड़ जंक्शन में सुबह 4:27 पे पहुंचती है और 4:30 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 3 मिनट का स्टॉप है और 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ये ट्रेन जो है रुकती है। उसके बाद मुंबई विशाखापट्टनम एक्सप्रेस जो वाया नागपुर होकर चलती है वो ट्रेन जो है भूसावल जंक्शन में सुबह 7 बजे पहुंचती है और 7:05 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 5 मिनट का स्टॉप है। उसके बाद ये ट्रेन जो है अकोला जंक्शन में पहुंचती है। अकोला जंक्शन में ट्रेन जो है सुबह 8:50 पे पहुंचती है और 8:55 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 5 मिनट का स्टॉप है। भडनेरा जंक्शन में ट्रेन जो है सुबह 10:32 पे पहुंचती है और 10:35 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 3 मिनट का स्टॉप है और 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है। उसके बाद ये ट्रेन जो है wardha जंक्शन में पहुंचती है। wardha जंक्शन में ट्रेन जो है दोपहर के 11:52 पे सुबह पहुंचती है और 11:55 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 3 मिनट का स्टॉप है। नागपुर जंक्शन में ट्रेन जो है दोपहर के 1:40 पे पहुंचती है और 1:50 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 10 मिनट का स्टॉप है। उसके बाद ये ट्रेन जो है अपने अगले स्टेशन गोंडिया जंक्शन में पहुंचती है दोपहर के 3:40 के करीब और 3:50 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 10 मिनट का स्टॉप है और ये महाराष्ट्र का आखिरी स्टेशन है। उसके बाद मुंबई विशाखापट्टनम एक्सप्रेस जो है छत्तीसगढ़ के durg जंक्शन में पहुंचती है शाम के 6:05 पे और 6:10 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 5 मिनट का स्टॉप है। उसके बाद ये ट्रेन जो है रायपुर जंक्शन में शाम के 7:20 पे पहुंचती है और 7:40 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 20 मिनट का स्टॉप है और यहाँ पर ये ट्रेन का इंजन भी चेंज होता है, इलेक्ट्रिक इंजन से डीजल इंजन लगता है। उसके बाद ये ट्रेन जो है महासमुंद, जो कि छत्तीसगढ़ का आखिरी स्टेशन है, यहाँ पर रात के 8:28 पे पहुंचती है और 8:30 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। उसके बाद ये ट्रेन जो है खरियार रोड में पहुंचती है रात के 9:15 पे और 9:17 पे वहां से रवाना हो जाती है। कांता बांजी स्टेशन में ये रात के 10:15 पे पहुंचती है और 10:25 पे वहां से रवाना हो जाती है। उसके बाद ये टिटलागढ़ जंक्शन में पहुंचती है रात के 11 बजे और 11:10 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 10 मिनट का स्टॉप है। kesinga स्टेशन में ट्रेन जो है रात के 11:25 पे पहुंचती है और 11:27 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है और 1 नंबर प्लेटफॉर्म पे आकर ये ट्रेन जो है रुकती है। उसके बाद ये ट्रेन जो है मुनीगुडा स्टेशन में पहुंचती है रात के 12:40 पे और 12:42 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। उसके बाद मुंबई विशाखापट्टनम एक्सप्रेस जो वाया नागपुर होकर चलती है वो रायगढ़ उड़ीसा में पहुंचती है। रायगढ़ जो है उड़ीसा का आखिरी स्टेशन है। यहाँ पर ये रात के 1:55 पे पहुंचती है और 2 बजे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 5 मिनट का स्टॉप है। आंध्र प्रदेश के पार्वतीपुरम स्टेशन में ये ट्रेन जो है रात के 2:41 पे पहुंचती है और 2:43 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। बोबली जंक्शन में रात के 3:08 पे पहुंचती है और 3:10 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। उसके बाद ये ट्रेन जो है अपने second last station Vizianagaram junction में सुबह 4 बजे पहुंचती है और 4:05 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 5 मिनट का स्टॉप है।
उसके बाद मुंबई लोकमान्य तिलक टर्मिनस विशाखापट्टनम एक्सप्रेस जो वाया नागपुर होकर चलती है वो अपने आखिरी स्टेशन विशाखापट्टनम जंक्शन आंध्र प्रदेश में सुबह 5:25 पे पहुंचती है और 1 नंबर प्लेटफॉर्म पे जाके अपनी यात्रा जो है समाप्त कर लेती है। मुंबई से विशाखापट्टनम की जो दूरी है ये ट्रेन जो है 1646 किलोमीटर की जर्नी जो है कवर कर चुकी होती है। दोस्तों इसी के साथ ये ट्रेन की वीडियो जो है समाप्त होती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताएं, या अगर आप चाहते हैं कि आपकी कोई फेवरेट ट्रेन पे मैं वीडियो बनाऊं तो भी कमेंट करके जरूर बताएं, मैं उस पर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा। और इस वीडियो को लाइक जरूर करके जाएं। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल जो है सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के।